दोस्तों, जहाँ पर अभी तक भारत अपनी वायुसेना के लिए एक भी स्टेल्थ लड़ाकू विमान को बनाकर तैयार नहीं कर पाया है, वहीं पर चाइना ने अपने तीसरे स्टेल्थ लड़ाकू विमान को भी मैदान में उतार दिया है और ये लड़ाकू विमान जितना घातक अमेरिका के लिए साबित होगा, उससे कहीं घातक ये लड़ाकू विमान भारत के लिए साबित होगा। और खास बात यह रहने वाली है कि चाइना 2027 से इस लड़ाकू विमान को पाकिस्तान की वायुसेना को भी देना शुरू कर देगा। दरअसल पूरा मामला कुछ इस प्रकार है कि इस समय चाइना के वुहाई के अंदर एक एयर शो चल रहा है और इस एयर शो में रशिया भी अपने सू 57 फाइटर जेट को लेकर आया हुआ है और इस एयर शो के शुरू होने से पहले ही चाइना के कुछ डिफेंस एक्सपर्ट ने रशिया के सू 57 फाइटर जेट की चेकिंग की है और इस चेकिंग के दौरान चाइना के डिफेंस एक्सपर्ट की तरफ़ से बताया गया है कि जो ये रशिया का सू 57 लड़ाकू विमान है, ये एक प्रॉपर स्टेल्थ लड़ाकू विमान है ही नहीं। इस लड़ाकू विमान के अंदर कई दिक्कतें हैं, लेकिन इन सब स्टेटमेंट के चलते ही अचानक से चाइना ने वुहाई एयर शो के अंदर अपने J35A लड़ाकू विमान को लॉन्च कर दिया है। J35A लड़ाकू विमान को चाइना ने बिल्कुल F-35 लड़ाकू विमान की डिक्टो कॉपी बनाकर तैयार किया है। इस J35 लड़ाकू विमान को चाइना ने अपनी नौसेना के लिए बनाकर तैयार किया है और चाइना की तरफ़ से ये प्लानिंग की गई है कि हम अपने J35A लड़ाकू विमान को अपने फूजियान एयरक्राफ्ट कैरियर पर तैनात करेंगे। आप चाहे मानो या ना मानो, लेकिन चाइना का ये J35A लड़ाकू विमान काफ़ी ज़्यादा कैपेबल लड़ाकू विमान होने वाला है। ऐसा मैं इसलिए भी बोल रहा हूँ क्योंकि चाइना ने जो जो कमी अपने J20 स्टेल्थ लड़ाकू विमान के अंदर छोड़ी हुई थी, उन सभी कमियों को चाइना ने अपने J35A लड़ाकू विमान के अंदर दूर कर लिया है। और आगे चलकर ये लड़ाकू विमान भारतीय नौसेना और अमेरिका की नौसेना के सामने एक बड़ी दिक्कत खड़ी करने वाला है। ऊपर से चाइना ने J35A लड़ाकू विमान के एक एयरफोर्स वर्जन को भी बनाकर तैयार कर लिया है और इस लड़ाकू विमान को हम एफ़ सी थर्टी वन के नाम से भी जानते हैं। ये लड़ाकू विमान 2027 से पाकिस्तान की वायुसेना को भी मिलना शुरू हो जाएगा। इस समय बताया यह जाता है कि पाकिस्तान की वायुसेना पिछहत्तर की संख्या में चाइना से एफ़ सी थर्टी वन लड़ाकू विमान को लेने वाली है और जहाँ पर इस समय हमारे दोनों ही पड़ोसियों के पास स्टेल्थ लड़ाकू विमान आने वाले हैं, वहीं पर इस समय हमारी वायुसेना के पास एक भी स्टेल्थ लड़ाकू विमान मौजूद नहीं है, जिनकी मदद से हम पाकिस्तान और चाइना के इन लड़ाकू विमान का सामना कर सकें। ऊपर से इस समय हमारा एमका लड़ाकू विमान का प्रोग्राम भी लगातार लेट होता जा रहा है और अगर भारत ने जल्द से जल्द एमका लड़ाकू विमान को बनाकर तैयार नहीं किया तो हमारा भी वही हाल होगा जो इसराइल ने ईरान का किया था। आप सभी के याद ही होगा, अब से कुछ ही दिनों पहले इसराइल ईरान के अंदर अपने एफ थर्टी फाइव लड़ाकू विमान को लेकर घुस गया था और इन लड़ाकू विमानों की मदद से इसराइल ने ईरान के सभी एस थ्री हंड्रेड डिफेंस सिस्टमों को तबाह कर दिया था और तीन दिनों तक तो ईरान को यही नहीं पता चला था कि उनके देश के अंदर कोई एफ थर्टी फाइव जैसा लड़ाकू विमान भी घुस गया है और ईरान के सभी एस थ्री हंड्रेड डिफेंस सिस्टमों को तबाह कर दिया है। और आगे चलकर भारत के साथ ऐसा कुछ ना हो, इसीलिए हमको जल्द से जल्द अपने एमका लड़ाकू विमान को बनाकर तैयार करना होगा। और अगर हम ऐसा नहीं कर पाते हैं तो हमको तुरंत ही अमेरिका से कुछ यूनिट एफ थर्टी फाइव लड़ाकू विमान की खरीदनी चाहिए, क्योंकि एफ थर्टी फाइव लड़ाकू विमान ही वो लड़ाकू विमान है जो चाइना के इन लड़ाकू विमानों को टक्कर दे सकेगा। ये काम सू 57 फाइटर जेट बिल्कुल भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि सू 57 फाइटर जेट एक प्रॉपर स्टेल्थ फाइटर जेट है ही नहीं। इस बात का प्रूफ चाइना ने खुद ही वुहाई एयर शो के दौरान दे दिया है। अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या आपको एफ थर्टी फाइव और चाइना के J35A लड़ाकू विमान का कंपैरिजन वीडियो देखना है, हाँ या फिर ना? और आपका जवाब हाँ है तो ये वीडियो आपको संडे सुबह 9 बजे तक मिल जाएगा। Thanks for watching this video.